नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Wow Electrical पर। और आज हम बात करने जा रहे हैं parallel में अगर R1 R2 R3 3 resistor हो और V volt की बैटरी हो तो किस तरह से आप R equivalent I1 I2 I3 V voltage drop and P1 P2 P3 and P total power loss किस तरह से find कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमारी circuit parallel है, इसलिए हम सबसे पहले अपनी circuit को ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी बैटरी है कितनी, 230 वोल्ट, ये हमारा current I है। यहाँ पर हम यहाँ पर लेंगे R1 is equal to I1, R1 resistor और I1 current, R2 resistor और I2 current and I3 current and R3 resistor. हमारा voltage ड्रॉप यहाँ तीनों में अगर circuit आपकी parallel है तो voltage ड्रॉप कितना होगा, सेम ही होगा। तो इसके लिए हमने ये वैल्यू लिख के रखी थी। तो अब हम find करेंगे आर इक्विवेलेंट किस तरह से होता है। तो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट find करने के लिए parallel में 1 upon R equivalent is equal to 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3। तो यहाँ पर हम अपनी वैल्यू पुट करेंगे 1/10 प्लस 1/20 प्लस 1/30। तो यहाँ पर 1/10 is equal to हम क्या ले सकते हैं, 0.1, 1/20 means 0.05 and 1/30 means 0.033। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, 0.1833। ये वैल्यू हम यहाँ पर लिखते हैं। तो 1 upon R equivalent is equal to 0.1833। तो अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो हमें R equivalent is equal to 5.45 ohm मिलेगा। ये कैलकुलेशन आपको करनी है, हमने सिर्फ यहाँ पर लिख दिया है। ओके, तो आर इक्विवेलेंट आप यहाँ ले जाएंगे इक्वल टू के इस साइड में अप साइड, और ये आपकी कीमत 1 बाय हो जाएंगी, तो आपको ये वैल्यू मिल जाएंगी। तो हमने आर इक्विवेलेंट find कर लिया है। आर इक्विवेलेंट क्या है हमारा, 5.45 ओम। ओके, तो अब हम find करेंगे current I1 I2 and I3। तो नाउ यहाँ पर हम सबसे पहले find करेंगे, अगर आपको टोटल current भी find करना है तो find कर सकते हैं, I1 plus I2 plus I3। तो सबसे पहले हम I1 को find कर लेते हैं। I1 is equal to I is equal to V by R, तो V by R1, तो हमारा टोटल voltage कितने 230 वोल्ट अपन R1 कितने 10, तो हम इसे find कर सकते हैं 23 एम्पियर। इसी तरह से हम find कर सकते हैं I2 is equal to V by R2, V is equal to 230 upon 20, तो ये हमें मिल जाएगा 11.5 एम्पियर। एंड अब हम find करेंगे I3 is equal to V by R3, तो इसकी वैल्यू होगी 230 by 30 is equal to 7.67 ampere. Okay, तो अगर आप इसका टोटल करोगे तो आपको I total current मिल जाएगा। तो इसका टोटल होगा 42.17 एम्पियर, जो आपका टोटल current होगा 42.17। तो इसी तरह से आपने I1, I2 and I3 find कर लिए। अगर आपको कोई कहे तो voltage parallel में कितने होते हैं, तो voltage V is equal to सभी में V1, V2, V3 क्या होते हैं, सेम होते हैं। ओके, अब हम find करेंगे power loss, तो उसको हम नेक्स्ट स्लाइड में करते हैं। Power loss P1 is equal to I square R, पर यहाँ पर आपको याद रखना है I1 square R1, क्योंकि ये circuit parallel है। तो I1 is equal to क्या था आपका 23 and R1 is equal to 10, तो आपका आंसर कुछ इस टाइप का आएगा। ओके, 5290। ओके, ये 0 है। P2 is equal to I square R2, पर यहाँ पर I2 square, अगर इसे आप ट्राई करोगे तो ये आंसर 2645 वोल्ट आएगा। और P3 is equal to I square R3, आपके पास सभी की वैल्यू है इसलिए हम इसे find नहीं करते। I3 क्या है आपके पास 7.67, ओके, और R3 क्या है 30, तो आपकी वैल्यू क्या आएगी 1764.86 वाट। तो P1, P2, P3 आपको मिल गए। तो P total हमें क्या मिल जाएंगे, P total is equal to, आप इन तीनों का मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई नहीं एडिशन कर लो, तो आपको मिल जाएंगे 9699.86 वाट। तो ये आपका power हो गया।
हम देख लेते हैं circuit में। तो आपके पास parallel circuit है। सबसे पहले हमने are equivalent find किया, उसके बाद I1, I2 and I3 find किया current in each branch. उसके बाद voltage ड्रॉप तो सेम ही होता है। उसके बाद power loss P1, P2 and P3 find किया और टोटल power loss कितना है उसे हमने find किया। तो thank you for listening और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कैसा लगा इसके बारे में आप कमेंट करके बता सकते हैं और आपको कुछ भी जानना हो तो वो भी आप अपने कमेंट करके हमें बता सकते हैं। Thank you for listening and subscribe कर लीजिए।